ब्रेक के बाद आमने सामने में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हमारे साथ हैं राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष अमिन पठान। पठान साहब, बात हो रही थी कि उन्होंने तो मिसाइल दागने की बात कही है, आपकी क्या सुरक्षा कवच सब मजबूत है कि नहीं है? और सीधा सीधा इस बार मिसाइल हमला वसुंधरा राजे पे होने वाला है।
देखिए, वो उनका आप, मामला है और लेकिन क्रिकेट के ऊपर कोई भी हमला होगा तो क्रिकेट के लिए हम लोग लड़ाई लड़ेंगे, लेकिन उनको ऐसी बातें नहीं करना चाहिए। आ, किसी से भी आपका अगर कहीं ना कहीं आप पहले साथ मिलके हम लोग काम करते थे, चाहे मैं मैंने और मोदी जी ने भी काम साथ किया, और तब उस वक्त वो राजस्थान के मुख्यमंत्री वसुंधरा जी होती थी, माननीय राजस्थान की यशस्वी मुख्यमंत्री, तो उनके लिए भी, उनके भी करीब थे, सब बातें थी। लेकिन अब जिस तरह के आरोप लगा रहे हैं तो उससे उनका एक अच्छा इंसान है कहीं प्रतीत नहीं होता है, उनके अंदर कहीं ना कहीं कमियां हैं। और वो ये ट्वीट से लगता है कि वो किस तरह के इंसान है, ये ट्वीट करके वो अपने आप में बता देते हैं कि उनकी किस तरह की शख्सियत है।
अगर मैं इस तरह की धमकी भरी लहजे में बात करना क्या ठीक लगता है?
देखिए, मोदी जी के नेचर में है, वो चुप नहीं बैठते, मानता हूँ मैं। वो आरोप प्रत्यारोप लगाते रहते हैं, ट्वीट करते रहते हैं, और इसी वजह से उनको आज देश के बाहर जाना पड़ा है। और मैं उनको, मैं तो यही कहूँगा कि वो इंतज़ार करें, जो आरोप लगे वो उन पे, वो आरोप अगर हटते हैं उनके ऊपर से तो वो देश में आए, राजस्थान क्रिकेट में आए, लेकिन वो बाहर बैठे, देश की सरकार उनको ढूंढ रही है। राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन पे उनकी वजह से सस्पेंशन हो गया, कोई लेना देना नहीं है।
पर उनका क्या पर उनका कहना है कि वसुंधरा जी ने अरुण जेटली के दबाव में सब कुछ करवाया है।
इन सब बातों की वजह से उनको पहले रिज़ाइन खुद ही कर देना चाहिए था। जब मैंने उनसे बात की थी, मैंने उनको मेल किया था, लेकिन उन्होंने जब रिजाइन नहीं किया, मैंने तो नो कॉन्फिडेंस के एक दिन पहले भी जो राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन के वाइस प्रेसिडेंट है राजेंद्र सिंह राठौड़ जी, उनसे कहा था कि हमारी किसी एसोसिएशन के चार लोगों से झगड़ा नहीं है, हमारा आरसी को वापस बहाल करवाना है बीसीसीआई में, ललित मोदी जी इस्तीफा दे दे, हम लोग कल नो कॉन्फिडेंस नहीं लाएंगे। ये मैंने उनको बोला था। हम तैंतीस लोग बैठ के तय कर लें, आप जिसको बोलोगे, आप कहोगे तो मैं कैंडिडेट भी नहीं रहूंगा प्रेसिडेंट का, आप जिसको बोलोगे आप अध्यक्ष बना देना, लेकिन ललित मोदी जी इस्तीफा देते तो कल हम अविश्वास प्रस्ताव नहीं लाएंगे। लेकिन उन्होंने कहा क्योंकि ये लोग सब मोदी जी से पता नहीं क्यों बंधे हुए, क्यों डरते हैं और क्यों उनके साथ। अगर ये क्रिकेट के प्रेमी है, क्रिकेट के क्रिकेट इनको ये प्यार करते हैं।
अरे हाँ अमीन जी बिल्कुल, क्योंकि आप तो डबल रोल में हैं, भाजपा के भी नेता हैं और क्रिकेट के भी नेता हैं।
जी।
लेकिन बड़ी बात यह आती है कि ललित मोदी तो केवल क्रिकेट के ही नेता थे।
राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन के लोग, राजस्थान की क्रिकेट जो रुक गई थी, ट्रैक से हट गई थी, इसको ट्रैक पे लाने के लिए, क्योंकि ललित मोदी जी के अध्यक्ष बने रहने से बीसीसीआई ने राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन का अनुदान रोक दिया था, आईपीएल के मैच हट गए थे, राजस्थान की टीम को दूसरे नाम से खेलना पड़ रहा था। इन सब बातों को देखते हुए सिर्फ Amin pathan की लड़ाई नहीं थी, किसी व्यक्ति विशेष से लड़ाई नहीं थी, राजस्थान की क्रिकेट को ट्रैक पे लाने के लिए हम।
क्या लगता नहीं है कि ऐसे आदमी को तो आ, अगर वो क्रिकेट का भला भी कर रहा हो तो पहले से ही हटा देना चाहिए था, जो देश के खिलाफ इस तरह का काम कर रहा है।
ये कोई चुनाव नहीं था, ये अविश्वास प्रस्ताव लाना था और अविश्वास प्रस्ताव जो लाया जाता है उसके अंदर जब कोरम हो जाता है तो कार्रवाई चालू हो जाती है। तो 33 district, 33 district Rajasthan cricket association में है और 33 का जो टू थर्ड होता है वो जो 22 होता है, तो उसके बाद उसके अंदर जो ये कोरम पूरा हो गया था और कार्रवाई चालू हो गई थी। तो पांच जो जिला क्रिकेट संघ थे जो हमारे साथी थे उन पे आ, हमारे हिसाब से तो वो राइट है, लेकिन स्पोर्ट्स काउंसिल ने जो राजस्थान खेल परिषद के चेयरमैन ने उनके लिए कहा कि इनको लिफाफे में इनके वोटों को रखा जाएगा और दो दो वोट डालेंगे, एक हमारे समर्थक और एक जो ललित मोदी जी के समर्थक लोग डालेंगे। लेकिन वो उनको उनको निरस्त नहीं किया गया, उन जिलों पे बैन नहीं लगाया गया, वो जिले वोट डालने के लिए एलिजिबल थे। तो तेईस लोग जाने के बाद कोरम पूरा हो गया था। कोरम पूरा होने के बाद कार्रवाई शुरू हो गई थी। पांच जिले के जो वोट थे उनको लिफाफे में बंद रखा गया था। अट्ठारह लोगों ने वोटिंग की थी। अट्ठारह लोगों में से सत्रह लोगों ने हमारे पक्ष में ललित मोदी जी को हटाने के लिए वोट किया। अब तेईस के बाद जो बचते हैं वो लोग दस बचते हैं और दस में से क्या आप ये मानते हैं कि उन दस में से कोई हमारा साथी नहीं होगा? हमारे साथी भी उनके अंदर हो गए। और ये जो आरोप लगाया था कि हमें वोट डालने से रोका गया, अगर हम वोट डालने से रोकते तो एक व्यक्ति वहां पे कैसे पहुंचा? इतनी सिक्योरिटी के बाद सबको जाने दिया गया, हमारे फोन भी बाहर रखवा लिए गए थे। हमको मेन जो अमरज्योति गेट जो है वहां से दूसरी गाड़ियों में जो स्पोर्ट्स काउंसिल ने जो गाड़ियों का अरेंजमेंट किया था उन गाड़ियों से बैठा के हमको क्रिकेट एकेडमी में ले जाया गया। वहाँ जाके हमने हम लोग पहुँच गए थे। उसके बाद 11 बजे प्रोसीडिंग चालू हो गई और सब चलता रहा। हमने कहा कि साहब तेईस लोग आगे हैं, प्रोसेस चालू किया जाए और प्रोसीडिंग चालू हो गई। जब हमें बहुत देर बाद पता लगा प्रोसीडिंग खत्म हो गई, सारा काम खत्म हो गया, तो कि कुछ लोग आए हैं जो ललित मोदी गुट के लोग आए हैं और वो वो भी इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं।
पिछले आपके जो राजनीति चली, उठा पटक चली, उस दौर में बहुत नुकसान उठा चुके हैं। पंकज सिंह ने तो ओपनली आके कहा कि जो आरसीए में जो ये उठा पटक चल रही है उसका कितना बड़ा नुकसान हो रहा है। खिलाड़ी, यहाँ तक कि पंकज सिंह जैसे लोगों का कहीं सिलेक्शन नहीं हो पा रहा, कहीं दबाव नहीं है। क्या लगता है कि अब अपने खिलाड़ियों के लिए क्या आरसीए कर पाए?
राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन में आने वाले वक्त में जो ये लड़ाई थी खत्म हो जाएगी। हम सब लोग मिलके, सब तैंतीस के तैंतीस लोग मिलके राजस्थान की क्रिकेट को ट्रैक पे लाएंगे और सब मिलके राजस्थान क्रिकेट को चलाएंगे।
आरसीए में तो शायद हो सकता है कि अब राजनीति खत्म हो जाए, लेकिन अब जगमोहन डालमिया आ गए हैं।
जी।
जो लंबे समय तक बीसीसीआई में रहे और उस दौरान लंबी राजनीति चलती रही, तो क्या लगता नहीं है कि बीसीसीआई का राजनीतिक दौर वापस आ, आ गया है?
बिल्कुल, जो भी लड़का परफॉर्म करेगा उसके लिए अभी कोई बात करने वाला नहीं था। हम लोग दमदारी से अगर वो परफॉर्म करेगा तो उसका पक्ष रखेंगे बोर्ड के अंदर, और क्योंकि अब बोर्ड से हमारा झगड़ा खत्म हो जाएगा। और राजस्थान में क्रिकेट को डेवलप करने के लिए हम जिला हेडक्वार्टर्स पे क्रिकेट एकेडमीज बनाएंगे और क्रिकेट को बढ़ाने के लिए अच्छा काम करेंगे।
कहते हैं, कहते हैं कि बीसीसीआई में बड़ा भाई भतीजावाद और संबंधों के आधार पे ही कोई भी राज्य लाभ उठा पाता है।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
डालमिया जी जब बीसीसीआई से हट गए थे, क्रिकेट से दूर हो गए थे, तो कहा गया था कि डालमिया युग का अंत हो गया, अब ख़त्म है। लेकिन हम से देख रहे हैं कि धरती पूरी घूम गई है और डालमिया वापस सिरमौर हो चुके हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल वो
और ललित मोदी के बारे में भी कहते हैं वो बार बार बाउंस बैक करके वापस आते हैं। क्या ऐसी कोई संभावना भविष्य में लगती है कि वो भी डालमिया की तरह किसी दिन वापस आ, क्रिकेट में?
नहीं, देखिए, बंगाल क्रिकेट एसोसिएशन में जो आए थे डालमिया साहब वापस आए तो वहाँ के लोगों के अंदर उनका विश्वास था, लोग विश्वास करते थे। लेकिन ललित मोदी जी राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन के लोगों का विश्वास खो चुके हैं। बोर्ड में हम बात कर सकेंगे। पहले अभी पिछले एक साल से तो ये था कि कोई बात करने वाला नहीं था, तो हम बात करेंगे, जो जो भी लड़का परफॉर्म करेगा तो वो देश की टीम में सेंट्रल जोन में निश्चित तौर पे सिलेक्ट होगा।
यानी कि आपका कहना है कि पूरी तरह से ललित मोदी के युग का जो है वो अंत हो चुका है और आपकी दोस्ती पूरी तरह से टूट चुकी है।
अंत हो बिल्कुल, इसमें कोई फिक्सिंग का गेम नहीं है।
यानी कि यानी कि दोस्त दोस्त ना रहा, प्यार प्यार ना रहा, और ललित मोदी के लिए ज़िंदगी हमें तेरा एतबार ना रहा। जिस दोस्ती के सहारे राजस्थान के क्रिकेट के सिरमौर बने ललित मोदी, आज दोस्ती टूटने के बाद राजस्थान क्रिकेट से बाहर है। ये थे हमारे साथ राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष अमीन पठान। अगले हफ्ते फिर मिलेंगे एक और हस्ती के साथ। नमस्कार।